नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एडवांस इंग्लिश स्पोकन क्लास फाइव में। आज का जो हमारा वीडियो है रिलेशनशिप से रिलेटेड है। इसमें मालिकाना हक और जो हमारी पोजीशन है और जो हमारे संबंध है उसके बारे में हम बात करेंगे। और डेली लाइफ में इस प्रकार के जो सेंटेंस है बहुत ज़्यादा हमारे यूज़ के हैं। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। हमारा पहला सेंटेंस है, राम के एक भाई है। हार्डवर्ड भाई। भाई के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज़ किया जाता है brother B R O T H E R sentence बनाते हैं, Ram has a brother. Next sentence देखते हैं, सीता के दो बहनें हैं। हार्डवर्ड बहनें बहन का प्लूरल है तो इसके लिए स्पेलिंग होगी S I S T E R S sisters. इसमें एस जोड़ दिया गया है पीछे प्लूरल बनाने के लिए। सेंटेंस देखते हैं इंग्लिश में, Sita has two sisters. Next sentence देखते हैं, मेरे पास एक कार है। हार्डवर्ड इसमें कार, सी ए आर। इसका इंग्लिश बनाते हैं I have a car. Next sentence देखते हैं, उसके पास एक पेन है। हार्डवर्ड देखते हैं, pen, P E N, pen, pen English का ही वर्ड है, इसे हिंदी में कलम बोलते हैं। इसका सेंटेंस बनाते हैं, he has a pen. Next sentence देखते हैं, मेरे पास दस टॉफियाँ हैं। हार्डवर्ड देखते हैं, दस, दस को इंग्लिश में बोलते हैं टेन, टी ई एन। टॉफियाँ, टॉफियों को इंग्लिश में लिखते हैं T O double F double E S, toffees. English बनाते हैं I have ten toffees. Next sentence देखते हैं, उसके पास एक मकान है। हार्डवर्ड देखते हैं, मकान, मकान के लिए वर्ड यूज किया जाएगा house, H O U S E, house मतलब मकान। सेंटेंस बनाते हैं, he has a house, he has a house. Next sentence देखते हैं, हमारे पास दो दुकानें हैं। हार्डवर्ड देखते हैं, दुकानें, दुकानें दुकान का प्लूरल है तो इसके लिए इंग्लिश में वर्ड है शॉप, शॉप के साथ में एस लगा देंगे, S H O P S, shops, shops मतलब दुकानें। सेंटेंस बनाते हैं, we have two shops. Next sentence देखते हैं, तुम्हारे पास बहुत साड़ियां हैं। हार्डवर्ड बहुत के लिए यूज किया जाता है many, M A N Y, many, many मतलब बहुत। साड़ियां, साड़ियां के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है saris, S A R double E S, saris मतलब साड़ियां। इंग्लिश में सेंटेंस बनाते हैं, you have many saris. Next sentence देखते हैं, मेरे पिताजी के पास एक फार्म हाउस है। हार्डवर्ड देखते हैं, मेरे, मेरे के लिए यहाँ यूज किया जाएगा माई, एम वाई माई मतलब मेरे या मेरी। और पिताजी के लिए वर्ड यूज किया जाएगा father, F A T H E R, father मतलब पिताजी। फार्म हाउस, फार्म हाउस उस घर को कहते हैं जो खेत में बना हुआ होता है, फार्म में बना हुआ होता है। इसके लिए वर्ड है फार्म हाउस। इंग्लिश में लिखते कैसे हैं, स्पेलिंग देखते हैं, F A R M farm, H O U S E house. English बनाते हैं इसकी, my father has a farm house, my father has a farm house. Next sentence देखते हैं, उसे बुखार है। हार्डवर्ड देखते हैं, बुखार को इंग्लिश में बोलते हैं fever, F E V E R, fever मतलब बुखार। इंग्लिश बनाते हैं he has fever. Next sentence देखते हैं, उसके पास कई मकान हैं। इसमें हार्डवर्ड देखते हैं, कई, कई के लिए यूज किया जाता है many, M A N Y, many मतलब कई या बहुत। मकान के लिए house, H O U S E, और यहाँ कई साथ में लगा हुआ था तो ये प्लूरल हो गया, तो यहाँ हो जाएगा, यहाँ एस और जोड़ दिया जाएगा। सेंटेंस बनाते हैं इंग्लिश में, she oblique he has many houses. Next sentence देखते हैं, उसे अनुभव है। हार्डवर्ड, अनुभव के लिए वर्ड यूज किया जाता है experience, E X P E R I E N C E, experience मतलब अनुभव। इंग्लिश बनाते हैं ही हैज एक्सपीरियंसेस। सुरेश के पास एक रंगीन टीवी है। हार्डवर्ड देखते हैं, रंगीन को इंग्लिश में बोलते हैं colour, C O L O U R, colour मतलब रंगीन। टीवी के लिए यूज किया जाता है टेलीविजन, यहाँ शॉर्ट में मैं टीवी ही लिख देता हूँ, टीवी। इंग्लिश बनाते हैं Suresh has a colour TV, Suresh has a colour TV. Next sentence देखते हैं, मेरे पास एक स्कूटर है। हार्डवर्ड देखते हैं, स्कूटर, स्कूटर को इंग्लिश में लिखते हैं S C double O T E R, scooter. English बनाते हैं I have a scooter, I have a scooter. Next sentence देखते हैं, मेरे माताजी के पास एक हार है। हार्डवर्ड देखते हैं, मेरे के लिए इंग्लिश में यूज किया जाएगा माई, माताजी के लिए जो वर्ड यूज किया जाएगा वह है होगा mother, M O T H E R, mother मतलब माताजी। और हार, हार ये जीत और हार वाला हार नहीं है, ये हार है जो गले में पहना जाता है, ये एक आभूषण होता है। इसके लिए वर्ड इंग्लिश में यूज किया जाता है necklace, N E C K L A C E. English बनाते हैं my mother has a necklace, my mother has a necklace. Next sentence देखते हैं, मेरी बहन के पास एक बैग है। हार्डवर्ड देखते हैं, बहन, बहन के लिए वर्ड यूज किया जाएगा sister, S I S T E R, sister. Bag के लिए इंग्लिश में यूज किया जाता है bag, B A G, bag. Bag को हिंदी में थैला बोलते हैं। इसका इंग्लिश बनाते हैं my sister has a bag, my sister has a bag. Next sentence देखते हैं, तुम्हारे पास एक मेज है। हार्डवर्ड देखते हैं, मेज के लिए इंग्लिश में यूज किया जाता है table, T A B L E, table, table मतलब मेज। इंग्लिश बनाते हैं you have a table, you have a table. Next sentence देखते हैं, सरला के पास एक कुर्सी है। हार्डवर्ड देखते हैं, कुर्सी, कुर्सी के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है chair, C H A I R, chair, chair मतलब कुर्सी। इंग्लिश बनाते हैं Sarla has a chair. Manish के पास 20 पेन है। इसमें हार्डवर्ड देखते हैं, 20 के लिए इंग्लिश में वर्ड यूज किया जाता है twenty, T W E N T Y twenty. Pen कलम के लिए यूज किया जाता है, स्पेलिंग है P E N S, pens. इसका इंग्लिश बनाते हैं Manish has twenty pens. Manish has twenty pens. Harsh के पास चार कंप्यूटर हैं। हार्डवर्ड देखते हैं, चार। चार के लिए इंग्लिश में यूज किया जाता है four, F O U R, four. Computer के लिए इंग्लिश में लिखा जाता है C O M P U T E R, computer. English बनाते हैं Harish has four computers. Harish has four computers. अब इसका स्ट्रक्चर देखते हैं जिससे हमें ये पता लगे कि हम किस प्रकार से इन सेंटेंस को बना रहे थे। उसके बाद और प्रैक्टिस करेंगे। इस प्रकार का सेंटेंस जब हम बनाते हैं तो सबसे पहले हम यूज करते हैं सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के जस्ट बाद हम मेन वर्ब यूज कर रहे हैं और मेन वर्ब के रूप में हम यूज कर रहे हैं या तो हैज का या हैव का, और उसके बाद में हम यूज करते हैं नाउन का। अब देखिए हैज का यूज कब किया जाता है, जब सब्जेक्ट आपका सिंगुलर हो। सिंगुलर में क्या क्या हो सकता है, ही हो सकता है, सी हो सकता है, इट हो सकता है, किसी का नाम हो सकता है या और कोई भी सिंगुलर सब्जेक्ट हो सकता है। ऐसी सिचुएशन में हम यूज करेंगे हैज का, और हैज के जस्ट बाद में हम यूज करेंगे जो आगे नाउन आया है सेंटेंस में उसका। हैव का यूज कब करते हैं, हैव का यूज करते हैं आई के साथ में, वी के साथ में, यू के साथ में और दे के साथ, तथा और कई जो प्लूरल सब्जेक्ट होते हैं उनके साथ में हम हैव का यूज करते हैं और उसके बाद में हम यूज करते हैं नाउन का, जो कि हमारे सेंटेंस में आया होगा। अब एक चीज और देखते हैं, कई बार क्या होता है कि जो नाउन आया है उस नाउन से पहले कोई ना कोई एडजेक्टिव होता है। अब आप इस चीज़ को लेकर टेंशन ना करें कि ये एडजेक्टिव क्या होता है, सारी चीज़ें क्लियर करता चलूंगा, आप जैसा मैं कहूँ वैसा सुनते रहें। एडजेक्टिव का हम जो हमें नाउन लिखना है उस नाउन से पहले ही उसका यूज कर देना है, जैसा कि आपने सेंटेंसेस में देखा भी होगा। एडजेक्टिव क्या होता है, कोई भी शब्द जो किसी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताता हो वो एडजेक्टिव कहलाता है। जैसे कोई काला है, गोरा है, लंबा है, छोटा है, मोटा है, आलसी है, इंटेलिजेंट है, बुढ़ा है, ये जो शब्द यूज किए जाते हैं किसी की विशेषता बताने के लिए, इसी प्रकार के जितने भी शब्द, इसी प्रकार के जितने भी शब्द होते हैं ये सारे के सारे एडजेक्टिव होते हैं। तो चलो एक सेंटेंस देखते हैं, उससे क्लियर करते हैं सारी बातें। रमा के पास एक काला बैग है। देखिए रमा के पास एक बैग है जो कैसा है, काला है, तो काला उस बैग की विशेषता है। तो यहाँ पे जो ब्लैक है वो क्या होगा, एडजेक्टिव होगा। अब इसका सेंटेंस बनाते हैं, लेकिन उससे पहले हार्ड वर्ड देख लेते हैं। काला के लिए यूज किया जाएगा black, B L A C K, black. Bag या थैले के लिए यूज किया जाएगा bag, B A G bag. चलो इसका इंग्लिश बनाते हैं, Rama has a black bag. Rama has a black bag. एक दूसरा सेंटेंस और देखते हैं, उसे अच्छा अनुभव है। अब देखिए अनुभव यहाँ नाउन की तरह यूज किया गया है, इससे पहले क्या आया है, अच्छा, और ये अनुभव की विशेषता बता रहा है कि उसका अनुभव कैसा है, अच्छा है। तो ये अच्छा जो है यही एडजेक्टिव है।
तो जब हम इस सेंटेंस को बनाएँगे तो अनुभव से पहले हम अच्छा यूज़ करेंगे। अच्छा के लिए इंग्लिश में यूज़ किया जाता है गुड। चलो हार्डवर्ड देखते हैं। अच्छा के लिए गुड यूज़ किया जाता है जी ओ डी गुड और अनुभव के लिए यूज़ किया जाता है experience E X P E R I E N C E. अब इसका इंग्लिश बनाते हैं। उसे के लिए ही या सी, इनमें से कुछ भी यूज़ किया जा सकता है। तो हम लिखेंगे he oblique she has a good experience. अब हम इस प्रकार के जो सेंटेंस होते हैं उनका नेगेटिव किस प्रकार से बनाते हैं उसकी बात करते हैं। इस प्रकार के जो सेंटेंस हैं उनको चार प्रकार से नेगेटिव में बनाया जा सकता है और चारों ही हमें देखने हैं। इसका जो पहला स्ट्रक्चर है उस स्ट्रक्चर को देखते हैं। सबसे पहले हम लगाते हैं सब्जेक्ट, उसके बाद में हम लगाते हैं हैज़ या हैव. ये सब्जेक्ट के अनुसार लगता है, ये हम पहले हमने देख लिया है। और उसके बाद में हमें लगाना होता है नॉट. नेगेटिव में नॉट लगाना ही होता है तो हमने लगा दिया नॉट. और नॉट के बाद में आपको लगाना है any, A N Y any, और उसके बाद में आपको लगाना है नाउन। पहला स्ट्रक्चर हो गया ये। अब दूसरा स्ट्रक्चर देखते हैं। दूसरे स्ट्रक्चर में सबसे पहले हमें लगाना होता है सब्जेक्ट। हैज़ और हैव जो लगाते थे इन दोनों की जगह हैज़ और हैव के बाद में नोट भी लगता था ना, इसकी जगह हमें लगाना होगा हैज़ और हैव का एब्रीविएशन साथ में नोट का यूज करते हुए। तो वो कैसे बनता है? हैज़ का जो एब्रीविएशन है वह बनता है hasn't, H A S N, और फिर लगता है एक अपोस्ट्रोफी मतलब ऊपर की तरफ कोमा और फिर लगाया जाता है टी, तो ये बन जाता है हैजेंट। और हैव नोट की जगह यूज करते हैं हम haven't, spelling H A V E N और फिर लगाना है अपोस्ट्रोफी और फिर लगाना है टी, तो ये बन जाता है हेवेंट। और उसके बाद में आपको लगाना है एनी, और एनी के बाद में आपको नाउन लगा देना है। अब इसका तीसरा जो स्ट्रक्चर है उसको भी साथ में ही देखते हैं। सबसे पहले हम लगाते हैं सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट के बाद में हम क्या करते हैं, या तो लगेगा डू या लगेगा डज। ये कैसे लगेंगे? सब्जेक्ट के सिंगुलर और प्लूरल के अकॉर्डिंग लगेंगे। और उसके बाद में हमें लगाना है नॉट और फिर लगाना है हैव, हैज नहीं लगाना है। अगर आपने इस प्रकार का स्ट्रक्चर बनाया है जिसमें डू डज का यूज आप करना चाहते हो तो आपको डू डज के बाद में नोट लगा दिया आपने और उसके बाद में हैव ही लगाना है, हैज बिल्कुल नहीं लगाना है। और हैव के बाद में आपको लगाना है एनी, और एनी के बाद में आप क्या लगाएँगे, आप लगाएँगे नाउन जो कि सब्जेक्ट में यूज हुआ होगा। अब चौथा स्ट्रक्चर देख लेते हैं। सबसे पहले हम यूज करते हैं सब्जेक्ट का। सब्जेक्ट के जस्ट बाद में हमें यूज करना होता है हैज या हैव का, और उसके बाद में हम नोट का यूज नहीं करेंगे, हम यूज करेंगे केवल नो का, एन ओ नो। और उसके बाद में हमें एनी की जरूरत नहीं है, एनी नहीं लगाना है, फिर, फिर हमें लगाना है डायरेक्ट ही वो नाउन जो कि सेंटेंस में यूज किया गया है। अब हम एक सेंटेंस लेते हैं, उस सेंटेंस को मैं पहले जो सिंपल सेंटेंस है उसमें लिखता हूँ, फिर उसका नेगेटिव बनाएँगे, क्योंकि नेगेटिव चार प्रकार से बनेगा, तो हम चारों प्रकार उसके फिर बना के देखते हैं। सेंटेंस है राम के तीन भाई हैं। हमारा जो सिंपल सेंटेंस है ये नेगेटिव नहीं है, सिंपल है। इसमें हमने कैसे बनाया, राम, राम सिंगुलर है, इसके साथ में लगा दिया हैज, हैज के बाद में तीन के लिए हम लगाएंगे थ्री और आगे लगाएंगे भाई के लिए ब्रदर। सेंटेंस क्या बना, Ram has three brothers. Negative का बनेगा राम के भाई नहीं है। ऐसा नहीं बोलोगे कि राम के तीन भाई नहीं है। सेंटेंस होगा इसका नेगेटिव में हिंदी में राम के भाई नहीं है। और इसका जब हम नेगेटिव बनाएंगे तो पहले स्ट्रक्चर के अनुसार जो हमारा नेगेटिव होगा वह क्या होने वाला है, Ram has not any brother. दूसरा जो स्ट्रक्चर है उस स्ट्रक्चर के अनुसार हमारा दूसरा जो सेंटेंस बना वो है राम हैजंट एनी ब्रदर। तीसरे स्ट्रक्चर के अनुसार जब हम सेंटेंस बनाते हैं राम, इसके बाद में आया डज, क्योंकि राम सिंगुलर था, डज, उसके बाद लगाया नॉट और नॉट के बाद में हमने लगाया have any brother. Ram does not have any brother. अब जो चौथा स्ट्रक्चर है उसमें हम नॉट की जगह नो का यूज करने वाले हैं। इसके स्ट्रक्चर के अनुसार इसका सेंटेंस बनेगा राम हैज नो ब्रदर। एक चीज और ध्यान रखने वाली है, वो ये है कि जब आप नेगेटिव बना रहे हैं तो उसका कोई भाई, उसका भाई नहीं है, तो यहाँ जो सेंटेंस बना उसमें जो पीछे की तरफ जो नाउन आया था वह प्लूरल में नहीं होगा, वह सिंगुलर में ही होगा। अब एक सेंटेंस मैं आपको देता हूँ, इस सेंटेंस को आप बनाएंगे और कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के देंगे चारों प्रकार से इसके नेगेटिव बना के। सेंटेंस है अमन के पास पेन है। जो चारों स्ट्रक्चर हैं नेगेटिव वाले वो बना के कमेंट में डालने हैं। अब इस प्रकार के जो सेंटेंस हैं उनको इंट्रोगेटिव में किस प्रकार से बनाते हैं वो देखते हैं। इंट्रोगेटिव में इस प्रकार के जो सेंटेंस हैं उनको दो तरीकों से बनाया जा सकता है। सबसे पहले आएगा हैज या हैव, उसके बाद में आता है सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के बाद में आता है नाउन और अंत में आता है क्वेश्चन मार्क। दूसरा जो स्ट्रक्चर है उसमें डू या डज आएगा, उसके बाद में सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट के बाद में हैव आएगा और हैव के बाद में नाउन आएगा और नाउन के बाद में क्वेश्चन मार्क आएगा। अब इस प्रकार के सेंटेंस को कैसे बनाते हैं, स्ट्रक्चर तो हमने देख लिए, अब इसका एक सेंटेंस देखते हैं बनाकर। क्या पलक के पास काला बैग है? अब इसका पहला जो स्ट्रक्चर है उसके अकॉर्डिंग जब सेंटेंस बनाते हैं तो सबसे पहले हम हैज या हैव रखेंगे। पलक सिंगुलर है तो हमने रखा हैज, हमारा सब्जेक्ट आ गया जो थी पलक। पलक के बाद में ए ब्लैक बैग और क्वेश्चन मार्क लग गया, तो सेंटेंस क्या बना, has Palak a black bag, has Palak a black bag. इसका दूसरा जो स्ट्रक्चर है उसके अकॉर्डिंग सेंटेंस बनेगा does Palak has a black bag, does Palak has a black bag. ये जो सेंटेंस हमने सीखे, इनके जो स्ट्रक्चर सीखे, आपको बार-बार इनकी प्रैक्टिस करनी है।
ये जो सेंटेंस है उसका एक एडवांस स्ट्रक्चर भी है। जब आप कन्वर्सेशन में उसका यूज करते हैं तो आपका इंप्रेशन काफ़ी अच्छा रहता है। हाँ, ये बात अलग है कि उसके हिंदी अर्थ में कोई बदलाव नहीं होता, लेकिन इंग्लिश जब बोलते हैं तो एक अच्छा इंप्रेशन जाता है। तो उस स्ट्रक्चर को देखते हैं। उससे पहले हम अपने नॉर्मल स्ट्रक्चर को देखते हैं, उसके बाद चलते हैं हम इस स्ट्रक्चर की तरफ। नॉर्मल स्ट्रक्चर में सबसे पहले आता है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में आता है हैज या हैव, और उसके बाद में आता है नाउन। अब इसका जो इम्प्रेसिव जो स्ट्रक्चर है उसमें क्या बदलाव करना है, उसमें सबसे पहले हम लिखेंगे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में हमें उसी प्रकार से हैज और हैव लगाना है, और फिर उसके जस्ट बाद में हमें गोट का यूज करना है, जी ओ टी गॉट, और उसके बाद में हमें नाउन का यूज कर देना है। तो चलो एक सेंटेंस बना के देखते हैं। मेरे पिताजी के पास एक फार्म हाउस है। पहला जो हमारा स्ट्रक्चर है उसके अकॉर्डिंग, जो नॉर्मल स्ट्रक्चर है उसके अकॉर्डिंग सेंटेंस बनाते हैं तो वो बनेगा my father has a farm house, my father has a farm house. जो हमारा एडवांस स्ट्रक्चर है उसके अकॉर्डिंग ये सेंटेंस कैसे बनेगा, my father has got a farm house, my father has got a farm house. ये जो सेंटेंस है इसको जब आप कन्वर्सेशन में यूज करेंगे, हिंदी में तो कोई बदलाव नहीं आने वाला, लेकिन इंग्लिश में आपको काफ़ी इंप्रेशन मिलेगा इसका, काफ़ी अच्छा लगेगा सुनने में, और आप इस प्रकार का सेंटेंस कोई बोलता है तो आप उसे आसानी से समझ पाएंगे, अपनी कन्वर्सेशन को जारी रख पाएंगे और आप भी इसको अच्छे से यूज कर पाएंगे। लेकिन इसके लिए ज़रूरी यह है कि आप बार बार ऐसे ही सेंटेंसेस बना के और उनको ज़ोर ज़ोर से बोलते रहें। आप मिरर के सामने प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि प्रैक्टिस जब तक नहीं करेंगे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। एक सेंटेंस मैं आपको देता हूँ, ये सेंटेंस आपने एक एडवांस स्ट्रक्चर के अंदर बनाना है और कमेंट बॉक्स में डालना है। सेंटेंस है उसके बाल घुंघराले हैं। इसके जो हार्ड वर्ड हैं वो मैं बता देता हूँ। उसके के लिए आप ही या सी यूज कर सकते हैं। बाल, बाल के लिए आप हेयर यूज करेंगे, H A I R hair, और घुंघराले के लिए यूज करते हैं curly, C U R L Y curly. Curly means घुंघराले। ये जो करली है ये क्या है, यही है एडजेक्टिव। फ्रेंड्स, आपको अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए स्ट्रक्चर के साथ।